आज हम बनाएंगे chawal ke papad। इस तरीके से बने हुए चावल के पापड़ ना तो टूटेंगे और ना ही फटेंगे और एक कटोरी चावल से ढेरों पापड़ बन जाते हैं। ये पापड़ देखने में सुंदर और खाने में टेस्टी लगते हैं, कुरकुरे लगते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा। Brijwasi Vyanjan फ्रॉम मथुरा में आपका स्वागत है। मैं हूं सीमा पांडे। तो चलिए चावल के पापड़ बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कटोरी चावल को अच्छी तरीके से बीन करके और धो करके गला दिया था दो दिन के लिए और जल्दी से इसको ढक दिया था जिससे इसमें स्मेल ना हो। पानी को हम सुबह शाम पलट देंगे। एक बड़ा चम्मच हम साबूदाना लेंगे। इसको मैंने दो तीन घंटे के लिए भिगो दिया था। आप साबूदाने की जगह साबूदाने का आटा भी ले सकते हैं, एक बड़ा चम्मच। अब हम इन दोनों को, साबूदाना और चावल को अच्छी तरीके से पीसेंगे। आवश्यकता के अनुसार हम थोड़ा पानी मिलाएंगे और ध्यान रखेंगे बारीक पीसेंगे, इसमें दाना बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। मैं अक्सर इस तरीके से पापड़ बनाती हूँ और बहुत ही बढ़िया बनते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको भी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि आपके पापड़ कैसे बने। अब देखिए इसका अच्छा बारीक पेस्ट बन चुका है। मैं इसको निकाल लेती हूँ बाउल में। हमें ये घोल बिल्कुल इडली डोसे जैसा चाहिए। देखिए मेरा घोल इसी तरीके का है। अगर आपको आवश्यकता हो तो आप पानी मिला सकते हैं। चौथाई चम्मच हम इसमें खाना सोडा और चौथाई चम्मच मिलाएंगे नमक। नमक को आप अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं और आधा चम्मच मिलाएंगे इसमें जीरा। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिलाएंगे। अब देखिए मैंने इनको अच्छी तरीके से मिला लिया है और हमारा बैटर तैयार हो गया है। ये बैटर बिल्कुल इडली डोसे जैसा है। मुझे पानी की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। अगर आपको आवश्यकता हो तो आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। तो अब चलते हैं आगे की प्रोसेस पर और इसके लिए मैंने तीन प्लेट लिए हैं। आप जैसे पापड़ बनाना चाहते हैं, छोटे या फिर बड़े, उसी प्रकार से आप प्लेट ले सकते हैं। मैंने इस तरीके से तीन थालियाँ ली हैं और इसको हम थोड़ा चिकना कर लेंगे, ग्रीसिंग कर लेंगे। आप तेल से लगा सकते हैं, रिफाइंड ऑयल लगा सकते हैं या घी लगा सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो लगा लीजिए। और इसमें हम दो चम्मच हम बैटर डालेंगे और बैटर को हम बिल्कुल उसी तरीके से फैलाएंगे जैसे हम डोसे को फैलाते हैं, पूरे चारों तरफ। और इसी तरीके से हम तीनों प्लेटों को तैयार कर लेते हैं। इस तरीके से पापड़ बहुत ही बढ़िया बनते हैं और ना ही टूटते हैं और ना ही फटते हैं। अगर आप एक बार बनाएंगे तो आपको बार-बार बनाने का मन करेगा। इस तरीके से बने हुए पापड़ जल्दी सूख जाते हैं। आप चाहें तो इन्हें पंखे में भी सुखा सकते हैं।
मैंने देखिए इस तरीके से तीनों प्लेटों को तैयार कर लिया है। अब हम लेंगे एक भगोनी और उसमें हम पानी को बॉईल होने के लिए रखेंगे। प्लेट का साइज़ आप इस तरीके से लें कि आपकी भगोनी पे आसानी से आ जाए। अब हमने ली एक भगोनी और इसमें हमने पानी बॉईल होने के लिए रख दिया है। देखिए हमारा पानी भी बॉईल हो गया है। अब हम इस पर रख देंगे प्लेट को और प्लेट को रखने के बाद 10-12 सेकंड में इसका कलर चेंज होने लग जाता है और जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाएगा हम इसको पलट देंगे। अब देखिए हमारे पापड़ का कलर चेंज होने लगा है। अब हम इसको किसी कपड़े से पकड़ के प्लेट को और पलट देंगे। ध्यान रखेंगे, केयरफुली करेंगे, चिमटी से या कपड़े से ज़रूर पकड़ें। और इस तरीके से करीब एक मिनट में ये पापड़ इधर से भी पक जाता है। तीन प्लेट लेने की वजह से पापड़ फटाफट फटाफट बन जाते हैं बहुत ही कम समय में। अब करीब एक मिनट हो गई है। देखिए मैं आपको पलट के दिखाती हूँ। देखिए वाह, कितना बढ़िया पापड़ बना है। और जब तक हमारी ये प्लेट ठंडी हो रही है हम दूसरी प्लेट को रख देते हैं और ये जब तक पकेगी तब तक हम उसको निकाल देते हैं। इसीलिए इससे पापड़ बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। अब हम इस पापड़ को भी 10-12 सेकंड के लिए इस तरफ से सिकने देंगे और जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाएगा हम इसको पलट देंगे। अभी हमारी वो प्लेट ठंडी हो जाएगी, मैं उसको आपको दिखाऊंगी पापड़ निकाल करके। अब देखिए ये भी हमारा इस तरफ से पक चुका है। अब हम इस पर रख देंगे तीसरी प्लेट और मैं इनको आपको निकाल कर दिखाती हूँ। देखिए ये हमारे पापड़ अब ठंडे हो गए हैं, थोड़े से प्लेट ठंडी हो गई है। अब हम इस पापड़ को किसी चाकू की सहायता से और इस तरीके से किनारा को हटा करके निकाल लेंगे। बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं ये पापड़। और देखिए इस तरीके से बने हुए पापड़ काफ़ी ट्रांसपेरेंट बनते हैं, काफ़ी पतले पतले, बहुत ही बढ़िया। और आप जितने बड़े बनाना चाहें उतने बड़े बना सकते हैं। देखिए मैं आपको अभी एक और पापड़ निकाल के दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया बना है, बहुत ही पतला और ट्रांसपेरेंट बनते हैं। और सबसे बड़ी खास बात इसकी कि इस तरीके से बने हुए पापड़ ना तो टूटते हैं और ना ही फटते हैं। और पापड़ को निकालने के बाद हम ड्राई साइड से पलट देंगे, सुखा देंगे। देखिए मैं अभी आपको एक और दिखाती हूँ। देखिए ये कितना बढ़िया बना है, आप देख सकते हैं, पतला भी है और बड़ा भी है। और जब तक हम इन पापड़ों को निकाल रहे हैं हमारी वो वाली पापड़ की प्लेट है वो भी तैयार हो गई है। तो आप इस तरीके से फटाफट से आप एक को निकालेंगे और दूसरा पक करके तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से फटाफट फटाफट ये पापड़ बन करके रेडी हो जाते हैं। और इसी तरीके से हम फटाफट फटाफट सारे पापड़ों को बना लेते हैं। देखिए हमने इस तरीके से पापड़ बना लिए हैं और बहुत ही बढ़िया बने हैं। और हम इनको अभी पंखे में सुखा रहे हैं और ये करीब सूखने में दो तीन दिन में सूख जाते हैं। बाकी का डिपेंड करता है मौसम कैसा है।
जब ये पापड़ अच्छी तरीके से सूख जाएं तो आप इनको स्टोर कर सकते हैं साल भर के लिए, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं और जब आपका मन आए तब आप फ्राई करके खा सकते हैं। अब हमारे पापड़ अच्छे से सूख चुके हैं। देखिए कितने अच्छे बने हैं और काफ़ी हल्के हैं, आप देख सकते हैं। इनको सूखने में करीब तीन चार दिन लगे हैं। धूप पर डिपेंड करता है, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा समय लग सकता है। तो अब मैं इनको फ्राई करके दिखाती हूँ आपको। पापड़ फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल लिया है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है और ध्यान रखना है हमें तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। अब हम इस तरीके से पापड़ डालेंगे और देखिए हमारा कितना अच्छा पापड़ फ्राई होकर के तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है, कितना क्रिस्पी है और कितना सुंदर लग रहा है देखने में भी। इसी तरीके से मैं अभी आपको दूसरा दिखाती हूँ। देखिए, आप इन पापड़ों को कभी भी फ्राई करके खा सकते हैं, हल्की फुल्की भूख में खा सकते हैं या फिर आप चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आप इन पापड़ों को साल भर तक स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं और जब आपका मन आए तब आप फ्राई कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से मैंने सभी पापड़ों को सेक लिया है और काफ़ी अच्छे बने हैं। आप इस तरीके से चावल के पापड़ बनाइए, खाइए और खिलाइए। अपने अनुभव मेरे चैनल Brijwasi Vyanjan में शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।